हेलो फ्रेंड्स, क्या आप भी अपने चैनल पे लोगो लगाना चाहते हैं और लोगो किस तरीके से बनाया जाता है, किस तरीके से लगाया जाता है, प्लीज़ बताइए। इस तरीके से बहुत से कमेंट्स आते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप किस तरीके से अपने चैनल के लिए लोगो बना सकते हैं और साथ ही साथ आप लोगों को लगा कैसे सकते हैं, ये भी इसी वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो वीडियो को शुरू करते हैं, पर उससे पहले हेलो फ्रेंड्स, मैं सुप्रिया सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ A2Z Content में। अगर ये वीडियो आपको पूरी देखने के बाद अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। दो तरीके के लोगो आप अपने चैनल पे लगा सकते हैं। एक तो बहुत ही आसान सा होता है जो कि प्रोफाइल पिक्चर होती है, आपने देखा ही होगा, बस वही एज अ चैनल का लोगो आप लगा सकते हैं जिसमें ज़्यादा एफर्ट की ज़रूरत नहीं है। और दूसरा जो होता है क्रिएटिव तरीके से हम लोगों को थोड़ा सा अलग तरीके से बनाते हैं तो उसमें थोड़ा सा ज़्यादा एफर्ट लगता है इस वाले लोगों के कंपेयर, लेकिन ये भी बनाना आसान है, बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको डिसाइड करना होगा कि आपको कैसा लोगो चाहिए, ऐसा सिंपल सा प्रोफाइल पिक्चर वाला या फिर क्रिएटिव। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको लोगो बनाना कैसे है। सबसे पहले सिंपल वाला बता देती हूँ और उसके बाद फिर थोड़ा सा अगर आप क्रिएटिव बनाना चाहते हैं तो कैसे बना सकते हैं ये आपको बताऊंगी।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे लोगो बनाने के लिए मैं यहाँ पे पिक्स आर्ट का इस्तेमाल कर रही हूँ और यहाँ पे पिक्स आर्ट में हम चले जाएंगे। आप किसी भी थंबनेल मेकर से अपना लोगो रेडी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए ब्लैंक लिखा गया है, इसके ऊपर हमने सेलेक्ट कर लिया। ऐड फोटो यहाँ पे नीचे लिखा हुआ आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और हमें अपनी उस फोटो को गैलरी से सेलेक्ट करना होगा। उसके लिए यहाँ पे देखिए लिखा गया है प्रोसीड, इसके ऊपर कर लेते हैं क्लिक। और मेरी ये वाली जो फ़ोटो है, ये वाली फ़ोटो मैंने अपने प्रोफाइल पिक्चर पे लगा रखी है, तो इसे मैं यहाँ से कर लेती हूँ सेलेक्ट। डन के ऊपर मैं कर देती हूँ क्लिक और उसके बाद वापस से ये पिक्स आर्ट की गैलरी में आ जाता है। तो यहाँ से एक बार और आपको सेलेक्ट करना है और फिर यहाँ से ऊपर ऑप्शन आता है ऐड, ऐड के ऊपर हम कर लेंगे क्लिक। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हमें मिलता है क्रॉप का ऑप्शन। क्रॉप के ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक और इसे मैं स्क्वायर शेप में इस तरीके से थोड़ा सा कट कर लूँगी। उसके बाद अप्लाई के ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक, जो कि टॉप में ही है। अब यहाँ पे आप थोड़ा सा आगे जाएंगे, नीचे ही देखेंगे बहुत सारे ऑप्शन हैं। थोड़ा सा आगे जाने के बाद आप देखेंगे लिखा हुआ आ रहा है शेप, शेप के ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक और जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं। ट्रायंगल है, स्क्वायर है, हार्ट शेप है, सर्कल है। तो अब जैसे कि मैंने अपनी प्रोफाइल पिक्चर यानी कि लोगो जो है वो सर्कल में लगा रखा है और मोस्टली सर्कल में ही लगाया जाता है यूट्यूब लोगो, तो इसे हम यहाँ से कर लेते हैं सर्कल में सेलेक्ट और इसे थोड़ा सा आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं। तो देखिए मैं इस तरीके से इसे थोड़ा सा छोटा कर लेती हूँ, अपने हिसाब से आप इसे एडजस्ट कर लीजिए। और बस यहाँ पे जैसे ही एडजस्ट हो जाता है उसके बाद यहाँ पे एरो देख सकते हैं, इसके ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक। ये देखिए हमारा लोगो बिल्कुल रेडी है। ऊपर आता है सेव का बटन। अब यहाँ पे देखिए आपको साइज़ भी नीचे देखने के लिए मिलता है। आप वाइट कलर में, ब्लैक कलर में, रेड कलर में जो भी बॉर्डर लगाना चाहते हैं यहाँ से चूज़ कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे वाइट कलर ही चूज़ करूँगी। और ये जो बॉर्डर लगा हुआ है इसे हम थोड़ा सा पतला या फिर मोटा अपने हिसाब से बॉर्डर जो है एडजस्ट कर सकते हैं, तो मैं थोड़ा सा पतला ही रखूँगी। बस ये बिल्कुल रेडी है। और यहाँ पे सेव बटन के ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक। उसके बाद अप्लाई के ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक। नेक्स्ट है ऊपर, उसी के ऊपर कर लेते हैं क्लिक। सेव लिखा गया है, इसी के ऊपर कर लेते हैं क्लिक। वापस से सेव का बटन आएगा, इसके ऊपर कर लेते हैं क्लिक और बस ऊपर आता है डन, डन के ऊपर कर लेते हैं क्लिक। अब यहाँ से एग्जिट करते हैं और हम चलते हैं अपनी गैलरी में। अब यहाँ से एग्जिट करने के बाद और हम चले गए अपने गैलरी में। अब आप देख सकते हैं कि ये छोटा सा लोगो हमारा बन करके तैयार है और इसे आप अपनी वीडियो में लगा सकते हैं। अब लगाना कैसे है मैं आपको ये भी बताऊंगी, लेकिन इससे पहले मैं ये आपको बताती हूँ कि अगर थोड़ा सा क्रिएटिव तरीके से आप लोगो बनाना चाहते हैं तो कैसे आपको बनाना है। यहाँ से हम करते हैं एग्जिट और चलते हैं वापस से पिक्सआर्ट में। पिक्सआर्ट में जाने के बाद ये जो नीचे प्लस का आइकन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे और ब्लैंक लिखा गया है इसके ऊपर वापस से हमें कर लेना है क्लिक। ओके, क्लिक करने के बाद अब यहाँ से हम एक सर्कल सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं शेप लिखा गया है, शेप के ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक और इसमें आप अपने हिसाब से कोई भी कलर डाल सकते हैं। ठीक है, जैसे कि मुझे सर्कल ही चाहिए तो मैंने सर्कल रखा हुआ है और उसके बाद फिर यहाँ पे कलर लिखा हुआ आ रहा है, इसके ऊपर कर लेते हैं क्लिक। अब यहाँ पे एक नॉर्मल कलर है जो कि आप नॉर्मल कलर चूज़ करेंगे वो रहेगा, पर एक ग्रेडियंट कलर है तो मैं यहाँ से ग्रेडियंट कलर चूज़ करूँगी और जो कलर आपको पसंद है आप यहाँ पे देखिए दो सर्कल बने हुए हैं कलर में, एक पिंक है, तो आपको जो पसंद हो आप वो वाला कलर यहाँ से इसके ऊपर क्लिक करना है और आपको चूज़ करना है अपने हिसाब से। तो देखिए इस तरीके से थोड़ा डार्क, थोड़ा लाइट या फिर इसे थोड़ा सा आप मूव करना चाहते हैं थोड़ा सा तो आप कर सकते हैं। बस इस तरीके से सेलेक्ट कर लेने के बाद अब यहाँ पे अप्लाई के ऊपर कर लेते हैं क्लिक, ताकि ये जो है फिक्स हो जाए। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं दो बॉक्सेस बने हुए हैं। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद लॉक का बटन आएगा। लॉक के ऊपर क्लिक करेंगे तो फ़ायदा ये होगा कि ये आपका जो सर्कल है ये यहाँ वहाँ मूव नहीं होगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा आगे चलते हैं हम। देखिए यहाँ पे स्टिकर का भी ऑप्शन आता है, स्टिकर के ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक। तो देखिए यहाँ से भी आप इस तरीके से चूज़ कर सकते हैं। तो आपको जैसे ठीक लगे आप उस हिसाब से कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने सिर्फ लोगो बनाया था और उसमें अपने चैनल का नाम लिखा था, तो मैं यहाँ पे देखिए लिख देती हूँ अपने चैनल का नाम। और नाम लिखने के लिए आपको यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना है। और इसके ऊपर आने के बाद A2Z Content, मैं अपने चैनल का नाम लिख रही हूँ, आप अपने चैनल का नाम अपने हिसाब से लिख सकते हैं। इसे थोड़ा सा छोटा करेंगे और यहाँ पे फिक्स कर लेंगे। मैं ए टू ज़ी को ऊपर और कंटेंट को नीचे रखूँगी। थोड़ा सा स्पेस देने के बाद, टिक मार्क करने के बाद अगर आप देखेंगे कि जो मैं यूज़ करती हूँ यहाँ पे वही सेम फॉन्ट यूज़ किया हुआ है और ये वाला फॉन्ट मैंने यहाँ से चूज़ कर लिया है। आप अपने हिसाब से कोई भी फॉन्ट चूज़ कर सकते हैं। अब ये बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें बॉर्डर देना चाहते हैं अगर टेक्स्ट में तो आप वो भी दे सकते हैं, जैसे कि ब्लैक कलर का हल्का सा बॉर्डर, ताकि ये दिखने में और ज़्यादा अट्रैक्टिव और अच्छा दिखाई दे। तो आप कोई भी कलर का बॉर्डर चूज़ कर सकते हैं, रेड कलर भी कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ से रेड कलर ही चूज़ कर लेती हूँ और इसे इस तरीके से फिट कर ले रही हूँ। अब देखिए इन दोनों के बीच में स्पेस बहुत ज़्यादा है, तो इसकी वजह से गैप बहुत ज़्यादा दिख रहा है। तो स्पेस कम करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पेसिंग लिखा हुआ आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करते हैं। अब लाइन का जो स्पेस है वो मैं थोड़ा सा कम करूँगी और ये देखिए थोड़ा सा कम हो गया है और बस यहाँ से अप्लाई कर लेंगे। नेक्स्ट वापस से हम स्टिकर के ऊपर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ से हम चूज़ करेंगे एक सर्कल। तो यहाँ पर टाइप करेंगे सर्च के अंदर, ओके, सर्कल टाइप किया, उसके बाद सर्च के ऊपर हम कर लेते हैं क्लिक। अब यहाँ पे देखिए बहुत सारे सर्कल्स आपको मिल जाते हैं। तो जैसे कि मैं पहले वाला ही आइडिया लेके आपको बता रही हूँ, तो मैं यहाँ से वाइट कलर चूज़ कर रही हूँ और ये देखिए बिल्कुल हमारा सर्कल यहाँ पे लग चुका है। सर्कल को आप थोड़ा छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा छोटा करेंगे तो इससे ये आपका फॉन्ट जो है थोड़ा छुप जाएगा। ओबेसिटी को थोड़ा सा कम ज़्यादा आप करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं अपने हिसाब से। पर अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे कोई और कलर का आप सर्कल लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल आप चूज़ कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे।
ये देखिए, इस तरीके से आप एक क्रिएटिव लोगो बना करके रेडी करके रख सकते हैं। अप्लाई के ऊपर क्लिक करेंगे, नेक्स्ट, और गैलरी में सेव करके रखेंगे।
कि इस तरीके से आप लोगो बना सकते हैं। अब यहाँ पे लोगो बनाने का काम तो हमने कर लिया है, तो आपके पास पहले से ही बना बनाया होना चाहिए, उसके बाद ही आप अपनी वीडियोस में लगा सकते हैं। अगर पहले से ही बना हुआ नहीं रहेगा तो आप वीडियो में नहीं लगा पाएंगे ऑन the spot, ठीक है। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे की तरफ और मैं आपको बताती हूँ कि इसे आपको अपनी वीडियोस में लगाना कैसे होता है।
एडिट करते समय ही आपको अपनी वीडियोस में लोगों को लगाना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि मैं वी एन ऐप का यूज़ करती हूँ अपने वीडियो को एडिट करने के लिए। यहाँ पे मेरे पास एक वीडियो ऑलरेडी बनी बनाई है, तो चलिए मैं इसी में आपको गाइडेंस के लिए लगा करके दिखाती हूँ। वीडियो एडिट हो जाए, सब कुछ हो जाए, उसके बाद आपको देखिए यहाँ पे इमेज का साइन बना हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको फ़ोटोज़ का ऑप्शन आता है, इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए फ़ोटोज़ के ऊपर मैं कर लेती हूँ क्लिक। अब मैं आपको अपना दोनों लोगो जो है लगा करके दिखाती हूँ। तो सबसे पहले जो अभी बाद में सेकंड वाला बनाया है वो लगा के दिखाती हूँ। तो इसे देखिए सेलेक्ट करने के बाद ये थोड़ा सा बीच में ही रहता है, तो आपको इसे छोटा करना है। ये डॉट्स देख रहे हैं, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और छोटा करेंगे और इसे किसी एक कॉर्नर में आपको फिट कर लेना है। आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा इसे कर सकते हैं। अब अगर आप देखेंगे तो ये आगे नहीं आ रहा है और पीछे भी नहीं आ रहा है, बस इतनी ही दूर में थोड़ी देर तक आ रहा है। तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है और छोटा सा एरो सा दिख रहा है उसके ऊपर क्लिक करना है। अब वीडियो बिगनिंग आपको क्लिक कर लेना है। इसी सेम तरीके से पीछे की तरफ जाएंगे, एरो के ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिप एंड, एक आता है क्लिप एंड, दूसरा आता है वीडियो एंड। तो हमें क्या करना है, वीडियो एंड के ऊपर क्लिक करना है। अब अगर आप देखेंगे तो ये लोगो जो आपको दिखाई देगा आपकी पूरी वीडियो में दिखाई देगा, चाहे जितनी बड़ी आपकी वीडियो हो। अब दूसरा वाला भी मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ। तो वापस से ये इमेज जैसा बना हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करना है, फ़ोटोज़ के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे दूसरा वाला लोगो जो कि प्रोफाइल पिक्चर है सिंपल सी, उसके ऊपर क्लिक करना है। इसे भी हम अपने हिसाब से थोड़ा छोटा बड़ा कर लेंगे और इसे चलिए मैं यहाँ पे फिट करके आपको फ़िलहाल दिखा दे रही हूँ। इस तरीके से फिट कर लिया और सेम उसी तरीके से आपको वीडियो एंड और फिर इसके ऊपर क्लिक करना है और एरो के ऊपर क्लिक करेंगे तो वीडियो बिगनिंग आपको ऐसे सेलेक्ट कर लेना है।
फ्रेंड्स, आपने देखा कि इस तरीके से बहुत ही आसानी से आप अपने चैनल के लिए लोगो बना सकते हैं और साथ ही साथ इस तरीके से आप अपनी वीडियो में लगा सकते हैं, जिससे हमारी वीडियो बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल दिखाई देती है और एक लोगो रहता है तो एक पहचान रहती है कि भाई ये हमारे चैनल का है।
और बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल दिखाई देता है। तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप समझ पाए हैं और आपको अच्छी लगी है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।